हेलो बच्चों, मैं आपका यार सर। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि लास्ट हंड्रेड डेज में सबसे अच्छा तरीके से पढ़ के मैक्सिमम नंबर कैसे लाना है, यानी 95% परसेंट एबव नंबर कैसे लाना है। बच्चों, जो टाइम बीत गया सो बीत गया। अब जो हमारे पास अगर 90 से 100 डेज आगे है, उसे हमें सबसे अच्छे से एफिशिएंटली कैसे यूज़ करना है और मैक्सिमम नंबर कैसे लाना है। चलिए मैं आपको फाइव गोल्डन टिप्स बता रहा हूं। अगर ये पांचों टिप्स आप ध्यान रखते हैं और ये जो मैं बता रहा हूं अगर आप अगला हंड्रेड डेज तक इसे फॉलो करते हैं तो गारंटी के साथ आपका अच्छा नंबर यानी बहुत अच्छा मार्क्स आ सकता है। चलिए बच्चों, मैं आपको बता रहा हूं, यहां आप लोग थंबनेल में देख ही रहे होंगे, score 95 percent in last 100 days. Class tenth वालों के लिए स्पेशली क्लास नाइन्थ वाला भी देख सकता है। चलिए बच्चों, मैं आपको बता रहा हूं कैसे लाना है आपको नंबर। हाँ, तो ये है आपका पहला पहला रूल ये है कि जो 100 डेज है हमारे पास, इस 100 डेज में हमें पहला काम क्या करना है, ध्यान से देखिए बच्चों। पहला काम यह है कि नो योर सिलेबस. मेन बात यह है कि सर हम क्या कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि हमें सिलेबस का जानना जरूरी है। आप जो एग्जाम दे रहे हैं वो कितना हैवी है, कितना आसान है, कितना टफ है, सबसे पहले हमको उसका कंप्लीट जानकारी होना चाहिए। उसके लिए आपको जानना है सिलेबस को। चलिए बच्चों, हम समझते हैं और आपको बता रहे हैं आपका सिलेबस कितना है। देखा जाए तो आपके पास ये है आपका साइंस बुक और ये रहा चैप्टर आपका मैथ बुक का और ये रहा आपका इंग्लिश, ये हो गया हिंदी और ये एसएसटी। अगर देखा जाए तो कितना सारा चैप्टर है आपके पास, सबको अगर ऐड किया जाए 16, 15, 11, 17 और 5, 8, 5, 7, इसमें टोटल फोर बुक्स आते हैं बच्चों, अगर आपको ध्यान हो तो। अगर इस सबको आप जोड़ते हैं तो आपका आएगा 81 चैप्टर, यानी 100 डेज में आपको 81 चैप्टर को कैसे कवर करना है। आप भी अभी भी बहुत सारे ऐसे बच्चे बच्चों जो अभी सतर्क नहीं हो पा रहे, जिससे समझ में नहीं आ रहा है कि सर जो हो रहा है होने दे, अगर ऐसा चलते गया फिर भी अच्छा नंबर आ जाएगा, जो कि आपके लिए असंभव है, इंपॉसिबल है। अगर ऐसे ही आपका रूटीन जो अभी बना हुआ है अगर ऐसे ही चलते रहा तो फिर नंबर नहीं आएगा। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि आपका अच्छा नंबर आए कम समय में, लास्ट जो आपका 100 डेज बचा हुआ है इसका एफिशिएंटली अगर आप यूज करना चाहते हैं तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं आपके पास इतना चैप्टर है और अब इसे, इसे आपको कैसे कवर करना है एक एक करके। सबसे पहले आपने आपका सिलेबस देख लिया कि आपका ये सिलेबस है। अब सर सिलेबस ये है और टाइम इतना है तो कैसे कवर करना है। चलिए इसके बाद हम चल रहे हैं पॉइंट नंबर टू, वो है सेट योर रूटीन. अब हमें रूटीन सेट करने में थोड़ा सा समय देना है क्योंकि 81 चैप्टर है और 100 डेज है। कैसे कवर करना है बच्चों, ध्यान से देखिए। हमने पूरा आपको सिलेबस जान गया, अब हमें देखना है कि आपका science, math, social science, English, Hindi सारा चैप्टर ऐड करके 81 हो रहा है और हमारे पास 100 डेज है।
अब इन हंड्रेड डेज़ में हम ये चैप्टर को कैसे कवर करें? सर डबल टाइम भी नहीं मिलेगा। अगर हम एक चैप्टर को अगर हम एक दिन पढ़े तो 81 से अगर आप डबल कर रहे हैं तो आपका उतना समय भी नहीं है। तो आपको करना ही है। देखिए, अगर मैं आपको बताऊँ तो आप दो स्लॉट में डिवाइड कर लीजिए, यानी टोटल 100 डेज़ अगर आपके पास है तो उसमें से 40, 40 और ये लास्ट 20। 40 की क्या होगा सर? ये 40 दिन में अगर आप एक दिन में दो चैप्टर पढ़ते बच्चों, ऑन एन एवरेज में अगर आपको बताऊँ, एक दिन में अगर आप दो चैप्टर पढ़ रहे हैं तो आपके पास टोटल 80 चैप्टर हो जाएगा। इस प्रकार एक बार आपका सिलेबस कंप्लीट हो गया, दूसरा बार फिर 40 डेज में आपको पर डे अगर आप दो चैप्टर कर रहे हैं तो एक बार और 80 चैप्टर, यानी आपका एक बार सिलेबस कंप्लीट और ये दो बार सिलेबस कंप्लीट। अब ये होगा कैसे सर? हम एक दिन में दो चैप्टर कैसे पढ़ेंगे सर? इतना मेहनत नहीं हो पाएगा। अगर इतना मेहनत नहीं हो पाएगा तो फिर एग्जाम के लिए तैयारी मत कीजिए, छोड़ दीजिए। आपको अभी लास्ट टाइम में अगर आप पूरा साल भर मस्ती किए हैं बच्चों, तो फिर ये लास्ट टाइम में आपको सतर्क रहना जरूरी है और बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर इस बार, अगर इसके बाद और एक महीना आप लॉस कर देते हैं, फिर लगभग आपके लिए मुश्किल हो जाएगा सिलेबस को समेटना। ध्यान से देखिए, यहां पर हमें 40 चैप्टर, 40 डेज में अगर पर डे हम दो चैप्टर कर रहे हैं तो इधर एक बार हमारा सिलेबस कंप्लीट हो रहा है, एक बार और ऐसे हो रहा है बच्चों, दो बार सिलेबस कंप्लीट, और लास्ट के 20 डेज आपको रिवीजन करना है। वीक चैप्टर जो आपके लिए वीक टॉपिक्स रह गया है या फिर वीक चैप्टर है, उसे आपको यहां पर कवर करना है लास्ट 20 डेज में इसको, क्योंकि अगर आप दो बार कीजिएगा तो आप इस बीच में आपका माइंड में समझ में आ जाएगा क्या क्या आपका प्रॉब्लम है। माने मैथमेटिक्स में कुछ चैप्टर आपका है, इस बीच में आप कवर नहीं कर पाए, इसमें भी नहीं हो पाया, उसको इस 20 दिन में कीजिए, शॉर्ट नोट्स के जरिए इसको कवर कीजिए, उसके बाद आपका ओवरऑल सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। ये सब हंड्रेड डेज के लिए हो रहा है। अगर और दिन धीरे धीरे अगर आप बिताते गए तो फिर ये भी कवर होना मुश्किल हो जाएगा। चलिए उसके बाद मैं आपको बताऊं आपको क्या करना उसके बाद making personal notes for fast revision. Last कुछ बच्चे ऐसा करते हैं, इतना बड़ा मिस्टेक करते हैं, इतना बड़ा बवंडर करते हैं, वो जो साल भर में ट्यूशन और स्कूल में घूम घूम के बड़े बड़े मोटा मोटा नोट्स तैयार करते हैं, लास्ट में उन नोट्स को ही वो रिवीजन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, जो कि बहुत बड़ा गलती कर रहे हैं। क्यों बच्चों? क्योंकि आपने साल भर का जो नोट्स तैयार किया है वो नोट्स आपका बहुत ज्यादा है, बहुत हैवी है, वो लास्ट के कुछ दिन में उसका रिवीजन होना इंपॉसिबल है, संभव ही नहीं है। तो सर फिर हम रिवाइज कैसे करें एग्जाम के टाइम? लास्ट टाइम में रिवीजन का एक ही तरीका है, वो है कि आप पर्सनल नोट्स तैयार कीजिए। सर पर्सनल नोट्स कैसे तैयार होगा? वही नोट्स, वही एनसीईआरटी, वही एनसीईआरटी बुक, सरकारी बुक या फिर सीबीएसई में है तो वो जो बुक आपको स्कूल से मिला है, वो जो सर नोट्स बनाए हैं उनको कंबाइन करके आप शॉर्ट एंड स्वीट नोट्स बनाइए, वही आपका एंड में फास्ट रिवीजन के लिए काम आएगा।
चलिए अगर मैं आपको बताऊं कि सब्जेक्ट वाइज कैसे नोट तैयार करना है तो मैं कुछ आपको टिप्स बता रहा हूं। सबसे पहले देखिए, साइंस का नोट्स बनाते टाइम आपको ध्यान रखना है, आपको ज्यादा से ज्यादा माइंड मैप बनाना है। यानी कोई टॉपिक मानिए और उस टॉपिक को यहां लिखिए, फिर उससे रिलेटेड जो सब टॉपिक है धीरे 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 उसको लिखिए, फिर उसको आगे अगर डिवाइड हो रहा है तो आपको इस तरीके से लगभग एक एक चैप्टर्स में जितना माइंड मैप हो पाएगा, फिगर हो पाएगा माइंड में, उस तरीके से आपको बनाना है ताकि उसमें थ्योरी कम से कम लिखा जाए और ज्यादा से ज्यादा फिगर में आपका काम कंप्लीट हो जाए। यही चीज अगर मैं बोलूं मैथमेटिक्स के लिए, शॉर्ट के लिए अगर आप खुद का नोट्स बनाना चाहते हैं, अभी पॉसिबल है। वो जो 40 डेज आपको लगा था ना, 40, 40, ये 40 डेज में ये काम होगा और लास्ट के 20 डेज में ये आपको हेल्प करेंगे। देखिए मैथ के लिए आपको करना है क्या बच्चों, मैथ के लिए ध्यान रखना है आपको, बेस है आपका कॉन्सेप्ट, लेकिन नीड है फॉर्मूला। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर ही नहीं रहेगा, फॉर्मूला का कोई दाम नहीं है। अब फॉर्मूला क्या करना है, हमें फॉर्मूला कहां लगाना है, यही आपको पता नहीं है, तो फिर हमें उस टॉपिक का नॉलेज नहीं है, फिर कोई फायदा नहीं होगा, आपसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं होने वाला है। हाँ, अगर आप टॉपिक को समझ चुके हैं तो फिर एंड में आपको लेना है फॉर्मूलाज को, ताकि वो फॉर्मूला आपको टाइम टू टाइम याद रहे जो आपको हेल्प करे। इस तरीके से देखिए ये फॉर्मूला को आप नोट कीजिए और अपना एक नोट कॉपी बनाइए, उसमें आपको ये सारा चीज नोट डाउन करना है। इंग्लिश का अगर हम बात करें तो इंग्लिश में आपको करना है, अगर लास्ट टाइम नंबर चाहते हैं, इसमें जो भी स्टोरी है उसको आप समराइज कीजिए। यानी मानिए आपने कोई स्टोरी पढ़ा, उस स्टोरी को इस, पर, इस तरीके से पॉइंट में डिवाइड कर दीजिए, या फिर उस स्टोरी को आप शॉर्ट तरीके से लिखिए कि ये स्टोरी था और इसका पर्पज ये है, मुद्दा ये है, ताकि आप जब लास्ट टाइम रिवीजन करेंगे तो आपको ये हेल्प आएगा। अगर पूरा पूरा चैप्टर आप लास्ट टाइम पढ़ने जाएंगे, आपका ना ही सिलेबस होगा ना ही नंबर आएगा। उसके बाद हिंदी के लिए भी वही करना है, समराइज करना है आपको। और बात करें एसएसटी के लिए, तो एसएसटी के लिए आपको वहां से पॉइंट्स निकालना है। हिस्ट्री वगैरह है, पूरा पूरा लंबा लंबा दिया रहेगा, आपको वहां से कुछ कुछ पॉइंट्स की पॉइंट्स निकालना है कि भाई ये पूरा जो है हिस्ट्री का ये पूरा चैप्टर है, उसमें से ये ये पॉइंट है, जिस पॉइंट से एक एक पॉइंट को एक्सप्लोर करके हम कंप्लीट आंसर निकाल सकते हैं। तो अब तक मैंने जो भी आपको बताया वो सब पॉइंट क्लियर हो जाना चाहिए। और इसके बाद जो इंपॉर्टेंट बात यह है, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको अब जो आने वाले दिन है, इस बीच में अगर आप डिस्ट्रैक्ट हो गए फिर भाई कोई कुछ नहीं कर सकता है, क्योंकि टीचर का काम है पढ़ाना, वो सिलेबस कंप्लीट कर दिए होंगे या फिर कर रहे होंगे, आपका काम है उसको कवर करना। एग्जाम आपको देना है, एग्जाम हॉल में आपको बैठना है। लास्ट टाइम सतर्क, कुछ बच्चा ऐसा है अभी भी क्रिकेट में घुसा हुआ है। बच्चों जब आप एग्जाम हॉल में बैठेंगे ना और आपको ध्यान आएगा ना, फिर आपको रोना पड़ेगा वहां पर। ऐसा ना हो, इसीलिए सतर्क हो जाइए।
आपको बहुत पैसा देके आपका गार्जियन बहुत मेहनत करके आपको ऊपर इन्वेस्ट कर रहा है और ये एंड टाइम में आप उन्हें धोखा मत दीजिए। एंड टाइम में जो हुआ हुआ, मैं बोल रहा हूं ना, पीछे भूल अगर जाए तो भी हमारे पास अभी एनफ इतना समय है कि हम अपना गार्जियन का सीना को चौड़ा कर सकते हैं, हम अच्छा नंबर ला सकते हैं। अभी भी इतना वक्त है आपके पास कि आप जीरो से लेकर हीरो बन सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले ये जो है ये पॉइंट लास्ट है, लेकिन इसको ध्यान पहले लगाना है कि अभी कुछ दिनों के लिए हमें सोशल मीडिया ऐप से दूर रहना होगा, जो आपका टाइम वेस्ट कराता है। देखिए, चाहे यूट्यूब हो, बोलेंगे सर आपका भी तो वीडियो यूट्यूब में ही देख रहे हैं, जरूरी है, लेकिन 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 अगर मेरा वीडियो के साथ साथ सौ वीडियो और भी आप आलतू फालतू देख रहे हैं, अगर ऐसा चीज आप देख रहे हैं जहां से आपका समय वेस्ट हो रहा है, अगर इस वीडियो से भी अगर आपका इंपॉर्टेंट टाइम अगर आप किताब में दे सकते हैं तो आप दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ध्यान रहे कि हम यूट्यूब, इंस्टा, फेसबुक ये सारा ऐप मिलकर हमारा एक मिनट भी अब आगे बर्बाद ना कर पाए। चलिए, जितना भी चीज है यहां पर अगर देखा जाए तो टाइम के मैटर से हो, आपको टाइम सेव करना होगा, टाइम बचाना जरूरी है, क्योंकि बच्चों अगर टाइम ही नहीं रहेगा आपके पास एंड में ये सारा चीज, अभी देखिए आपको मैंने आपको बताया एक एक दिन में आपको एक एक दिन में दो दो चैप्टर आपको पढ़ना है, और दो चैप्टर पढ़ने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको इन सारा सोशल मीडिया ऐप से दूर रहना है, क्योंकि आप अगर आप स्कूल अटेंड करते हो वहां से आने के बाद एक एक दिन में पर डे में दो चैप्टर करना बहुत ज्यादा मुश्किल है। लेकिन लेकिन बात यह है कि अभी भी पॉसिबल है। इन सब को अभी इंस्टॉल कर दीजिए, अनइंस्टॉल करके वहां से आप दूर हो जाइए। चलिए, अब यहां पर हो गया हमारा जो, जो भी मैंने आपको बताया वो सारा चीज यहां पर एंड हो जाता है। अब आपको करना है, फोकस करना है पढ़ाई में। लास्ट टाइम ध्यान रहे बच्चों, अब टाइम आपको खराब नहीं करना है, मतलब नहीं करना है, मस्ती करना है। फिर एग्जाम के बाद मिलते हैं अब अगला वीडियो में। अगर आप चाहते हैं कि हम चैप्टर वाइज समरी टाइप से सर एक लेक्चर में एक पूरा चैप्टर कवर कर दिया जाए तो आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके लिए मेहनत करूंगा और साइंस का एक एक चैप्टर एक एक घंटा में कवर करके इसी चैनल में वीडियो अपलोड करूंगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स बच्चों।
Subscribe.
Keystone Learning Point.